रोजाना हम अपने आसपास कई बहुरंगी पक्षी देखते हैं। ये हमें बहुत भी लुभाते हैं। ऐसा ही एक रंग रंगीला पक्षी है हुदहुद। इसके सिर पर आकर्षक कलगी भी होती है। यह पंछी कीड़े मकोड़े खाकर किसानों की फसल को भी बचाता है। अंग्रेजी में इसे hoopoe कहते हैं। इसका आकार लगभग मैना जैसा होता है। परों और पूंछ पर काली सफेद जेबरा धारियां होती हैं। नर और मादा देखने में एक से ही होते हैं। इसकी चिमटी जैसी लंबी पतली चोंच हल्की सी मुड़ी होती है। इससे कीड़े मकोड़े पकड़ने में आसानी होती है। प्रायः लोग इसे वुडपैकर यानी कठफोड़वा समझने की भूल करते हैं। यह पक्षी पूरे भारत में पाया जाता है। इसे बाग बगीचों व खेतों में भी देखा जा सकता है। हाँ, हरी घास के मैदान इसे बहुत पसंद आते हैं। इसे इंसानों के बीच रहना अच्छा लगता है। इसकी उड़ानें छोटी होती हैं। कई बार यह फुदक कर दौड़ने का भी काम चला लेता है। खास बात यह है कि जब यह मिट्टी खोदकर कीड़े चुनता है, तब इसकी पंखेनुमा कलगी बंद रहती है। बाकी समय वह इसे खोलता समेटता रहता है। यह hoopoe की लगातार आवाज निकालता रहता है। इसका भोजन कीड़े मकोड़े, उनके अंडे और लार्वा प्यूपा होते हैं। इस तरह फसलों को कीड़ों मकोड़ों से होने वाले नुकसान से बचाता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि यह किसानों का मित्र भी होता है। यह फरवरी अप्रैल माह में घोंसला बनाता है। इसके घोंसले कभी पेड़ के खोखले कोटर में या किसी पुरानी इमारत की दीवारों, छतों के होल्स में बने होते हैं। घोंसला बनाने में यह ज्यादा मेहनत नहीं करता, बस इनको कूड़े करकट से घोंसला बनाता है। मादा हुदहुद एक बार में पांच छह अंडे देती हैं। नर और मादा दोनों मिलकर बच्चों को पालते हैं।